Friends, here you watching English with Zeenat. मैं हूं Zeenat. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टेड video लेकर आई हूं हिंदी बारहखड़ी english में व्यंजन कॉन्सोनेंट्स। कॉन्सोनेंट्स द, द को english में कहते हैं डी, डी। द, द और आकर्ण हिंदी में इसे द और english में इसे कहते हैं डी और ए, ड। दी, डी आई, डी। english में इसे डी और आई कहते हैं, डी। दी english में इसे डी कहते हैं, डी डबल ई डी। दू, इसे english में कहते हैं डी और you, do. दू, ये छोटे ओ की मात्रा लगी हुई है। दू, द पे बड़े ओ की मात्रा है, दू। english में इसे कहते हैं do, D double O do. They, English में इसे कहते हैं डी और ई, दे। दे, दे को english में कहते हैं डी ए आई, दे। दो, दो को english में कहते हैं डी और ओ, do, do. दौ, दौ को english में कहते हैं डी ए यू, दौ, दौ। दाम, दम को english में कहते हैं डी ए एम और डी ए एन, इसे दोनों तरीके से कहते हैं डैम और दान। धा, धा को english में कहते हैं डी और एच, ध, ध, धा। धा को english में कहते हैं डी एच ए, ध। धी, धी को english में कहते हैं डी एच आई, धी, धी, धी। धी को english में कहते हैं डी एच डबल ई, धी। धू, धू को english में कहते हैं डी एच यू, धू, धू, धू। धू को english में कहते हैं डी एच डबल ओ, धू। धे, धे को english में कहते हैं डी एच ई, धे, धे। धई, ये डबल ए की मात्रा है, धे। धे को english में कहते हैं डी एच ए आई, धे। धो, ये ओ की मात्रा है धा पर, धो। धो को english में कहते हैं डी एच ओ, धो। धो, ये डबल ओ की मात्रा है धा पर, इसे english में कहते हैं डी एच ए यू, धो। धाम, धाम को english में कहते हैं डी एच ए एम, धाम, धाम।
नो, ना को इंग्लिश में कहते हैं एन, ओनली एन ही होता है। जब ना बोलते हैं तो इंग्लिश में भी इसे ओनली एन ही कहते हैं। न, ना, ना, ना को इंग्लिश में कहते हैं एन और ए, ना, जब आगे डंडा लगा हुआ हो। नी, नी को इंग्लिश में कहते हैं एन और आई, नी, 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 नी को इंग्लिश में कहते हैं एन डबल ई नी। ये बड़ी ई की मात्रा लगी हुई है एन पर, ना पर, नी। नू, ये छोटे ऊ की मात्रा है नू, इंग्लिश में इसे कहते हैं एन और यू, नू, नू। हिंदी में इसे नू और इंग्लिश में इसे कहते हैं एन डबल ओ नू। ने, ना पर ए की मात्रा है ने और इंग्लिश में इसे कहते हैं एन और ई, ने, ने। इस पर डबल ए की मात्रा लगी हुई है ने पर, इसे इंग्लिश में कहते हैं एन ए आई, ने। नो, नो को इंग्लिश में कहते हैं एन और ओ, ये ना पर ओ की मात्रा लगी हुई है नो। नौ, ये डबल ओ की मात्रा है हिंदी में इसे नौ और इंग्लिश में इसे कहते हैं एन ए यू, नौ। नम, ये बिंदी है माँ को, माँ भी पढ़ा जाता है इसे, ना भी पढ़ा जाता है। नम, एन ए एम नम, एन ए एन नन, दोनों तरीके से पढ़ा जाता है इसे। पा, ओनली पा को इंग्लिश में कहते हैं पी, पी, पा। जब आ का डंडा लगा होता है पा के आगे तो पा, और इंग्लिश में इसे कहते हैं पी और ए, पा। पी, पी को इंग्लिश में कहते हैं पी और आई, पी, पी, पी। ये बड़ी ई की मात्रा लगी हुई है पा, पा पर, तो इसे पी हिंदी में पी और इंग्लिश में पी डबल ई पी कहते हैं। पू, पू पर छोटे ओ की मात्रा लगी हुई है पू, और इंग्लिश में कहते हैं इसे पी और यू, पू। पा, पा पर बड़े ओ की मात्रा है ये पू, और इंग्लिश में इसे कहते हैं पी डबल ओ पू। पे, पे पे ए की मात्रा है पे, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी डबल ई पे, पे। पे, पे पे डबल ए की मात्रा लगी हुई है पे, और इंग्लिश में इसे कहते हैं पी ए आई पे। पौ, पो, ये ओ की मात्रा है आगे डंडे पे, पो, पो, पी ओ पो। पाओ, डबल ओ की मात्रा है ये पाओ, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी ए यू पाओ। पम, इसे पम भी पढ़ा जाता है, पन भी पढ़ा जाता है बिंदी को, पन इंग्लिश में इसे कहते हैं P A M P A N पम और पेन। फा, ओनली फा को इंग्लिश में कहते हैं पी और एच, फा, फा। जब इसके आगे एक डंडा लग जाता है तो उसे पढ़ते हैं फा, फा। इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच ए, फा। फी, छोटी ई की मात्रा है फा पर, इंग्लिश में इसे पी एच आई फी कहते हैं, फी।
फा, ये बड़ी की मात्रा लगी हुई है फ़ी पर, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं पी एच डबल ई। फू, छोटे ऊ की मात्रा है फा पर, फू, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच यू, फू। फा, फा पे बड़े ऊ की मात्रा, ये फू, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच डबल ओ, फू। फे, फे पे एक ही मात्रा है, फे, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच ई, फे, फे, फे। फा पर डबल ए की मात्रा लगी हुई है, फे, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच ए आई, फे। फो, फा पर ओ की मात्रा लगी हुई है, फो, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच ओ, फो। फो, फो पे डबल ओ की मात्रा लगी हुई है, फो, इंग्लिश में इसे कहते हैं पी एच ए यू, फो। फार्म, फार्म को इंग्लिश में फार्म भी कहते हैं और फैन भी कहते हैं। P H A M farm, P H A N fan, farm और फैन। ब, ओनली बा को इंग्लिश में कहते हैं बी, बी। बा, बा के आगे जब डंडा लग जाता है उसे पढ़ते हैं बा, बी और ए, बा, बा। बी, जब छोटी की मात्रा लगती है बा पर तो उसे बी कहते हैं, इंग्लिश में इसे बी और आई, बी पढ़ा जाता है। बी, जब बड़ी की मात्रा लगती है तो इंग्लिश में इसे बी डबल ई बी पढ़ा जाता है, बी। बो, बो, ये छोटे ओ की मात्रा है बो पर, इसे इंग्लिश में कहते हैं बी और यू, बो। जब बा पर बड़े ओ की मात्रा लग जाती है, जब इसे इंग्लिश में कहते हैं बी डबल ओ, बू, बू। बे, बे पर ए की मात्रा है ये, इसे इंग्लिश में कहते हैं बी और ई, बी। बे पर डबल ए की मात्रा है इसे, तो बे पढ़ा जाता है इसे, इंग्लिश में कहते हैं इसे बी ए आई, बे। बो, बो पे ओ की मात्रा है, इंग्लिश में इसे कहते हैं बी और ओ, बो। बाउ, बाउ को इंग्लिश में कहते हैं बी ए यू, बो, डबल ओ की मात्रा है ये बा पर। बाम, बाम को इंग्लिश में बाम भी कहते हैं और बैन भी कहते हैं, बी ए एम और बी ए एन, ना भी पढ़ा जाता है ये बिंदी को और माँ भी पढ़ा जाता है। भ, भा को इंग्लिश में पढ़ा जाता है बी और एच, भ, ओनली भा को। और जब आगे डंडे लग जाता है बी भा पर, तो भा इंग्लिश में इसे कहते हैं बी एच ए, भ। भी, ये छोटी की मात्रा लग जाती है भी पर, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं बी एच आई, भी। भी, ये बड़ी की मात्रा है, इसे इंग्लिश में कहते हैं भी, बी एच डबल ई, जब डबल ई लग जाता है भी। भू, भा पर छोटे ऊ की मात्रा है, भू, इंग्लिश में इसे लिखते हैं बी एच यू, भू।
भू, ये बड़े ओ की मात्रा है भू पर, जब इसे कहते हैं इंग्लिश में बी एच डबल ओ, जब डबल ओ लग जाता है, जब बड़े ओ की मात्रा आती है। भे, ये ए की मात्रा है, बी एच ई, भे। भय, भय को इंग्लिश में कहते हैं बी एच ए आई, भे, ये बड़े ए की मात्रा है भे पर। भो, भो को इंग्लिश में कहते हैं बी एच ओ, भो, ये ओ की मात्रा पड़ जाती है भो, बा पर। भव, भव पर बड़े ओ की मात्रा है भव, इंग्लिश में इसे कहते हैं बी एच ए यू, भव। भम, भम भी पढ़ा जाता है, बिंदी लगी हुई होती है जो भा पर, और ना भी पढ़ा जाता है भन, B H A M, B H A N, भम और भैन। माँ, ओनली माँ को इंग्लिश में पढ़ा जाता है एम, ओनली एम, म। माँ, जब माँ के आगे एक डंडा लग जाता है, आ पढ़ा जाता है वो माँ, तो इंग्लिश में इसे कहते हैं एम और ए, माँ। मी, मी को इंग्लिश में कहते हैं एम और आई, मी, ये छोटी ई की मात्रा है। मी, जब मी पर बड़ी ई की मात्रा लग जाती है तो इसे इंग्लिश में कहते हैं एम डबल ई, मी। मू, एम यू, मू, इंग्लिश में इसे कहते हैं मू, ये छोटे ओ की मात्रा है। मे, मे, ये ए की मात्रा है इस पर, मे पर मे, इंग्लिश में इसे कहते हैं मी, एम और ई, मी। मे, मे पर डबल ए की मात्रा है, मे, इंग्लिश में इसे कहते हैं एम ए आई, मे। मो, मो आके डंडा इसके ऊपर ओ की मात्रा लगी हुई है, मो, इंग्लिश में इसे कहते हैं मो, एम ओ, मो। मो, ये डबल ओ की मात्रा है माँ पर, मो, इंग्लिश में इसे कहते हैं एम ए यू, मो। मम, जब बिंदी लगी हुई होती है माँ पर तो उसे मम भी पढ़ा जाता है और मैन भी पढ़ा जाता है, एम ए एम और M A N, A N, मन और मैम। या, जब या होता है ओनली तो वाई पढ़ा जाता है ओनली या, और जब आ का डंडा लग जाता है या पर तो या वाई और ए आता है या। ई, ई, जब छोटी ई की मात्रा लगती है या पर तो ई वाई ई, ई पढ़ा जाता है इसे ई। जब बड़े ई की मात्रा लगती है यहाँ पर ई, और इंग्लिश में इसे कहते हैं Y double E E. U, U को इंग्लिश में पढ़ा जाता है वाई और यू, ये छोटे ओ की मात्रा है। जब यहाँ पर बड़े ओ की मात्रा लगती है तो उसे इंग्लिश में पढ़ा जाता है वाई डबल ओ यू। ये, ये पर ए की मात्रा है, इसे इंग्लिश में पढ़ा जाता है वाई और ई, ये। यो, यो पर ओ की मात्रा है, यो, इंग्लिश में इसे पढ़ा जाता है वाई और ओ, यो। यो, यो को इंग्लिश में पढ़ा जाता है वाई ए यो, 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 ये ओ की मात्रा है यो पर। यम, यम को यम भी पढ़ा जाता है और येन भी पढ़ा जाता है जब ये बिंदी लगी हुई होती है, Y A M, Y A A N, यम और यन। रा, ओनली रा को पढ़ा जाता है र, आर, ओनली आर पढ़ा जाता है जब रा होता है तो। जब आगा डंडा लगता है रा तो इंग्लिश में इसे पढ़ा जाता है आर और ए, रा।
री, रा पर छोटी ई की मात्रा है री, इंग्लिश में इसे पढ़ा जाता है आर और आई, री। री, जब री पर बड़ी ई की मात्रा लगती है तो जब इसे इंग्लिश में पढ़ा जाता है आर डबल ई री। रू, रू को इंग्लिश में पढ़ा जाता है आर और यू, रू। जब रा पर बड़े ओ की मात्रा लगती है रू, तो इंग्लिश में इसे पढ़ा जाता है आर डबल ओ रू। रे, रे को इंग्लिश में पढ़ा जाता है आर और ई, रा पर ए की मात्रा है ये, रे। रे, जब रे पर डबल ए की मात्रा लगती है तो इंग्लिश में उसे पढ़ा जाता है आर ए आई, रे। रो, रो को इंग्लिश में पढ़ा जाता है आर ओ ओ, रो, रो। राव, जब राव पे डबल ओ की मात्रा लगती है तो उसे पढ़ा जाता है आर ए यू, राव, राव। रम, रम को रम भी पढ़ा जाता है और रन भी पढ़ा जाता है जब बिंदी लगी हुई होती है, और रम, राम और run, R A M R A N. Thank you for watching. अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे।